डियर स्टूडेंट, मेरी इस YouTube channel improving the student classes पर आप लोगों का स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे mathematics class eight chapter one B. कुछ सवाल चैप्टर वन बी का छूट गया था जो आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो आप लोग ध्यान से देखिए। सवाल छठे नंबर का सरल कीजिए। तीन बटे चार प्लस माइनस आठ बटे नौ प्लस पाँच बटे आठ, तो ये तीन भिन्न हैं जिनका हर बराबर नहीं है। तो क्या करेंगे हम, पहले कोष्टक को हटा के इस इन सभी हरों का क्या करेंगे हम, लसाअ लेंगे। तो पहला भिन्न है तीन बटे चार। अब इस कोष्टक को तोड़ेंगे, बाहर है प्लस का, अंदर है माइनस, असमान चिन्ह हो गया, असमान चिन्ह का गुणा क्या होगा, माइनस हो जाएगा। उसके बाद होगा आठ बटे नौ हो जाएगा, प्लस पाँच बटे आठ होगा। अब क्या करेंगे, तीनों के हर अलग अलग हैं तो इनका हम लसाअ ले लेंगे। तो ध्यान दें चार और आठ का देखें तो कॉमन है चार और आठ का एलसीएम आठ हो जाएगा, क्योंकि चार से भी आठ हो जाए कट जाएगा और आठ से भी आठ कट जाएगा। तो चार आठ का एलसीएम आठ हो गया, आठ का अगर हम नौ में गुणा करें तो आठ नौ कितना हो जाएगा, बहत्तर हो जाएगा। तो बहत्तर इसका लसाअ हो गया। अब क्या करेंगे, हर से भाग देकर, हर का लसाअ में भाग देकर अंश का गुणा, यानी प्रत्येक हर का लसाअ में भाग देंगे और प्रत्येक अंश का हम उसमें गुणा करेंगे। तो पहला हर है चार, चार से भाग देंगे बहत्तर में तो अट्ठारह बढ़ जाएगा, क्योंकि अट्ठारह चौक बहत्तर होता है, तो यहाँ हम लिख देंगे अट्ठारह। अब चार का अंश क्या है, तीन है, तीन से हम गुणा कर लिए, चिन्ह माइनस का है, माइनस लगा देंगे। उसके बाद दूसरा हर है नौ, तो नौ से जब भाग देंगे बहत्तर में तो नौ अठे बहत्तर आठ बढ़ जाएगा, और नौ का अंश भी कितना है, आठ है, तो आठ लिख देंगे यहाँ। प्लस अब अंतिम हर जो है आठ है, आठ से भाग देंगे बहत्तर में तो आठ नवा बहत्तर हो जाएगा, और आठ का अंश कितना है, पाँच है, पाँच लिखेंगे। तो इसमें क्या किया हम, प्रत्येक हर का लसाअ में भाग देकर प्रत्येक अंश का गुणा, यानी हर से लसाअ में भाग देंगे और अंश का गुणा करेंगे, यानी जिस हर का भाग देंगे उसी अंश से हम गुणा कराएँगे। बराबर करें तो आठ तरीका आपका चौबीस हो जाएगा, अट्ठारह तिया सॉरी अट्ठारह तिया चौवन हो जाएगा, माइनस आठ अठाएँ चौंसठ हो जाएगा, और प्लस नौ पचे आपका हो जाएगा पैंतालीस, अब बट्टे पूरा हो जाएगा बहत्तर। अब क्या करेंगे देखें, ये चौवन जो है ये धनात्मक है और चौंसठ क्या है ऋणात्मक, और पैंतालीस है धनात्मक। तो क्या करें, पहले धन धन को हम जोड़ लेंगे, यह भी धन यह भी धन, धन धन वाले को जोड़ लें तो धन है पाँच और चार, पाँच को चार में जोड़ेंगे नौ हो जाएगा, अब चार को पाँच में जोड़ेंगे नौ हो जाएगा, निन्यानवे हो जाएगा। उसके बाद ऋण वाला बचा है चौंसठ, यहाँ चौंसठ ले लेंगे बटे बहत्तर।
अब एक धन है, एक ऋण है, घट जाएगा। बड़े वाले में से छोटा घट जाएगा, नौ में से चार जाएगा, आपका हो जाएगा पाँच, और नौ में से छः गया, तीन हो जाएगा। उसके बाद बहत्तर हो जाएगा। यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। दूसरा भी सवाल इसी तरह, पहला वाला चिन्ह क्या करें, पहला कोष्टक हम हटा देंगे, दूसरा वाला कोष्टक है नहीं, इसको नोट हम कर लेंगे। माइनस नौ बटे दस प्लस बाईस बटे पंद्रह, धन से गुणा ऋण में करेंगे तो माइनस होगा क्योंकि चिन्ह असमान है, असमान चिन्ह का गुणा माइनस होता है, बताया गया है। उसके बाद है तेरह बटे बीस हो जाएगा। अब क्या करें, दस पंद्रह और बीस का एलसीएम लेंगे। तो अगर हम बीस से सबसे बड़ा संख्या हम चुन लेंगे बीस, बीस का हम गुणा करें तो बीस दूनी चालीस होगा, लेकिन दस से चालीस कट जाएगा, लेकिन पंद्रह से चालीस नहीं कटेगा। तो बीस तिया अगर साठ कर दें, बीस का गुणा हम साठ तीन बार करेंगे तो बीस तिया साठ हो जाएगा। अब साठ दस से भी कट जाएगा, दस छक्का साठ, पंद्रह चौके साठ, बीस तिया साठ, तो हो जाएगा साठ ही आपका एलसीएम हो जाएगा। एलसीएम निकालने का सबसे आसान आसान तरीका है, बड़े वाली संख्या का गुणा करते हैं, उसके बाद गुणा करने के बाद जो संख्या प्राप्त होती है उस प्रत्येक हर से हम क्या करेंगे, उसमें भाग देंगे। अगर वह संख्या कट जाता है तो वही एलसीएम हो जाएगा। जैसे बीस का गुणा किए हम तीन में तो बीस तिया साठ हो गया। अब साठ क्या होगा, दस से कट जा रहा है, पंद्रह से, बीस से, सबसे कट जा रहा है, तो वही संख्या साठ क्या हो जाएगी, हमारी एलसीएम हो जाएगी। इससे आपको निकालना नहीं पड़ेगा। दस से भाग दिए साठ में, उसी तरह जिस तरह पहले किए हैं, दस से भाग देंगे साठ में तो दस छक्के साठ हो जाएगा। उसके बाद आंसर है माइनस नौ लिख दिए, प्लस पंद्रह से भाग देंगे साठ में तो पंद्रह चौक के साठ, पंद्रह का आंसर बाईस लिख दिए, फिर माइनस कर दिए, बीस का भाग साठ में दिए, बीस तिया साठ, बीस का अंश कितना है तेरह, तेरह से यहाँ गुणा कर लेंगे, हो जाएगा नौ छक चौवन माइनस चौवन हो जाएगा, प्लस बाईस चौक हो जाएगा अट्ठासी और माइनस तेरह तिया उनतालीस हो जाएगा बटे साठ। अब यहाँ भी वही काम, एक ऋण एक धन एक ऋण, यानी दो ऋण हैं, दोनों ऋणात्मक है, तो ऋण ऋण को क्या करेंगे, जोड़ लेंगे, क्योंकि समान चिन्ह को क्या करते हैं, जोड़ लेते हैं। नौ चार तेरह हो जाएगा, हासिल आया एक, तीन पाँच आठ एक नौ, और दोनों कर्जदार हैं इसलिए दोनों मिलके तिरानवे रुपया कर्ज हो जाएंगे जो कि ऋण में होता है, प्लस अट्ठासी हो जाएगा बटे साठ। अब एक ऋण एक धन, तो क्या करेंगे, असमान चिन्ह है, असमान चिन्ह को क्या करेंगे हम घटा लेंगे। तेरह में से आठ जाएगा, पाँच हो गया, हाँ अभी बचा आठ, क्योंकि किसको उधार दिया है, आठ में साठ गया जीरो, यानी बटे साठ। लेकिन ध्यान दें अब चिन्ह किसका होगा, जिसका अंक बड़ा होगा उसी का चिन्ह होगा। अट्ठासी से बड़ा तिरानवे है, तिरानवे के पास ऋण है तो यहाँ क्या लगाएंगे, ऋण लगाएंगे। अब इसको काटें, पाँच से साठ कर जाएगा, पाँच इक्यानवे पाँच, पाँच बरहिया में साठ, तो आपका उत्तर जो प्राप्त होगा माइनस एक बटे बारह।
ये आपका आंसर हो गया। फिर अगला सवाल है, निम्नांकित को योग की संक्रिया के प्रगुणों का प्रयोग करके हल कीजिए। योग की संक्रिया के तीन प्रगुण होते हैं, एक समवर्क नियम, एक क्रम विनिमय, एक साहचर्य नियम। तो समवर्क नियम क्या होता है? किसी किन्हीं वास्तविक संख्याओं को जोड़ने पर उसका मान वास्तविक होता है, ये समवर्क नियम होता है। अगर किसी संख्या को हम जोड़ दें तो उसका मान क्या होता है? वास्तविक होता है। क्रम विनिमय नियम क्या होता है? हम संख्याओं के क्रम को बदलकर, संख्याओं के क्रम को बदलने पे जो मान प्राप्त होता है वो क्रम विनिमय होता है, जो हमेशा नियत रहता है। अब साहचर्य नियम, किन्हीं दो संख्याओं में दो को साथ लेकर हल करना, किन्हीं दो संख्याओं को साथ लेकर हल करने से जो मान प्राप्त होता है वह क्या होता है? बराबर होता है। इस पे हम देखें, यहाँ पे लिखा है परिमेय संख्याओं की योग के प्रगुण, कि योग के तीन प्रगुण होते हैं जो सिर्फ योग के लिए ही लागू होते हैं। अंतर पर ये दोनों प्रगुण क्रम विनिमय साहचर्य नियम ये अंतर यानी घटाने पर लागू नहीं होता है, लेकिन योग का जो प्रगुण है ये संवरक क्रम विनिमय साहचर्य तीनों नियम का पालन करता है। किन्हीं दो वास्तविक संख्याओं को जोड़ने पर योगफल वास्तविक संख्या प्राप्त होती है। अगर कोई भी दो संख्या है उसको जोड़ लें तो वह संख्या वास्तविक प्राप्त होगी। जैसे मान लें एक बटी चार ले ली प्लस दो बटी तीन ले लिए, ये भी वास्तविक संख्या है क्योंकि वास्तविक परिमेय अपरिमेय दोनों आते हैं। तो इसको जब हम हल करेंगे तो चार तिया हो जाएगा बारह, तीन चार का एलसीएम, तीन से एक में गुणा करेंगे तीन एक करने तीन हो जाएगा, प्लस चार दूनी आठ हो जाएगा, तो आठ तीन ग्यारह हो जाएगा बटे बारह। तो ये हमें जो प्राप्त हुई ये वास्तविक संख्या हो गई। तो इस संवरक प्रगुण योग और अंतर दोनों के लिए लागू होता है, लेकिन और सब नियम जो हैं वो योग योग के लिए ही लागू होता है। बाकी क्रम विनिमय साहचर्य नियम जो है ये अंतर यानी घटाने के लिए प्रयुक्त नहीं होता है। क्रम विनिमय नियम देखें, किन्हीं दो संख्याओं के क्रम बदलने पर मान में कोई परिवर्तन नहीं होता है। ये योगफल पे है। यानी कोई संख्या है, जैसे मान लीजिए पी बटे क्यू है प्लस आर बटे एस, ये दो भिन्न है, इसको हम क्रम बदल दें तो मान में कोई परिवर्तन नहीं। जैसे आगे वाला जो है पी बटे क्यू, इसको हम बाद में लिख दे रहे हैं और आर बटे एस पहले लास्ट में है, इसको हम पहले कर दे रहे हैं। यानी कोई भी दो भिन्न है उसको हम क्रम आगे पीछे बदल कर हल करें तो उसका मान में कोई परिवर्तन नहीं होता। जैसे इसी को देख लिया जाए, दो बटे पाँच प्लस तीन बटे दस कर दिया जाए। तो इसको जब हल करेंगे हम तो पाँच दस का एलसीएम दस हो जाएगा, पाँच से भाग देंगे दस में दो बार जाएगा, दो दूनी चार हो जाएगा, प्लस दस से दस में भाग देंगे एक आया, एक तिहाई तीन हो जाएगा, तो आया चार तीन सात बटे दस आ गया। लेकिन जैसे ही इसको हम क्रम बदल देंगे, क्रम विनिमय कर दें, जैसे दो बटे पाँच पहले लिखे थे इसको हम लास्ट में लिख दिए, और तीन बटे दस बाद में लिखे थे इसको हम पहले लिख दिए, एक क्रम विनिमय कर दिए, हम क्रम को बदल दिए। अब इसको हल करें के देखें, पाँच दस और पाँच का एलसीएम कितना होगा दस, दस से भाग देंगे दस में एक आया, एक तिहाई तीन हो गया, प्लस पाँच से भाग दिए दस में पाँच दूनी दस, दो आया, और दो से दो में गुणा करेंगे तो चार हो जाएगा, तो चार तीन सात बटे दस। तो यहाँ बिना क्रम बदले, बदलने पर मान सात बटे दस आया, अब क्रम विनिमय कर दे, क्रम को बदल दिए तो भी सात बटे दस। तो इससे पता चला कि किन्हीं दो संख्याओं के क्रम बदलने पर मान में कोई परिवर्तन नहीं होता है। यह क्रम विनिमय नियम है, जिसको अगर हम बदल दें क्रम को तो मान में भी कोई परिवर्तन नहीं होता है। लेकिन यह सिर्फ योग के लिए यानी जोड़ने के लिए ही लागू है, अंतर घटाने पर यह प्रगुण लागू नहीं होता है। तीसरा जो है आपका साहचर्य नियम। साहचर्य साथ साथ रहने वाला, तीन अंकों की संख्या में किन्हीं दो संख्याओं को लेकर हल करने से कोई से दोनों स्थितियों में संख्या का मान समान होता है। अगर हम तीन भिन्न ले लिए, तीन संख्या ले लिए, इसको हम किन्हीं दो को एक साथ ले लें, जैसे मान लो पी बटे क्यू, आर बटे एस, टी बटे यू, तीन संख्या है, इसमें हम तीन संख्याओं में किन्हीं दो संख्याओं को लेकर एक साथ हल कर सकते हैं। चाहे तो हम लास्ट वाले दो संख्याओं को एक साथ लेकर हल करें। तो यही आपका साहचर्य नियम होता है कि तीन संख्याओं में से हम किन्हीं दो संख्याओं को लेकर हल करें तो दोनों स्थितियों में मान संख्या का मान समान होता है। अगर हम इसको लेकर हल करें, यहाँ देखें तीन संख्या ले ली, एक बटे तीन ले लिए, प्लस दो बटे हम पाँच ले लिए, प्लस तीन बटे हम चार ले लिए। इसको जब हल करेंगे, इसको हम देखें इन तीन संख्याओं में हम दो संख्याओं को लेकर हल कर रहे हैं, तो इसको हम बड़े कोष्टक में ले लिए, इसको सबसे पहले हल कर लेंगे। पाँच तीन का एलसीएम पाँच तिया पंद्रह हो जाएगा। अब क्या करें, तिर्यक गुणा करा लें, पाँच करने पाँच प्लस तीन दूनी पाँच करने पाँच हो जाएगा, तीन दूनी छः हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा। अब प्लस यहाँ आपका तीन बटे चार हो जाएगा। कोष्टक वाले को पहले हल कर लें तो छः पाँच कितना हो जाएगा, छः पाँच हो जाएगा ग्यारह बटे पंद्रह। आपका अब कोष्टक इसको हटा दें आप, उसके बाद बचा तीन बटे चार आ गया। अब पंद्रह चार का एलसीएम ले लें, पंद्रह चार का एलसीएम लेंगे तो पंद्रह चौक के आपका साठ हो जाएगा। अब पंद्रह से भाग देंगे साठ में तो चार जाएगा चार बार, और चार से जब ग्यारह गुणा करेंगे तो ग्यारह चौक चौवालीस हो जाएगा। प्लस चार से भाग देंगे साठ में तो पंद्रह बार जाएगा, तो चार पंद्रहिया में साठ पंद्रह आया, और पंद्रह का जब तीन में गुणा करेंगे पंद्रह तिया पैंतालीस हो गया, तो चौवालीस में पैंतालीस जोड़ें तो पाँच चार नौ चार चार आठ, नवासी बटे आपका साठ, ये आंसर हो जाएगा। अब यहाँ दूसरे वाले भिन्न को देखें, अगर हम लास्ट वाले को लेकर हल करें, यही संख्या हम ले लिए, मान लीजिए जो था एक बटे तीन था प्लस दो बटे पाँच था और प्लस तीन बटे चार था, यही संख्या था। अब इसको हम लास्ट वाले को दोनों को एक साथ लेके हल कर रहे हैं और पीछे पहले वाले में हम दोनों आगे वाले संख्याओं को दो, दोनों को लेके हल कर रहे थे। अब देखें मान में क्या परिवर्तन आता है। एक बटे तीन आया, इसको लिख लिए। अब कोष्टक वाले को पहले हल कर लें आप, पाँच चार का एलसीएम हो जाएगा पाँच चौके बीस हो जाएगा, पाँच अब तिरछा गुणा करा सकते हैं, चार दूनी आठ और पाँच तिया पंद्रह हो जाएगा। तो ये आपका हो गया एक बटे तीन प्लस पंद्रह आठ हो गया आपका तेईस, कोष्टक टूट गया बटे बीस, इतना हो गया। अब यहाँ इसको बढ़ा दें, ठीक कर दें। अब यहाँ कर लें बीस और तीन, ये दोनों भिन्न असमान हैं, इसको अगर हम गुणा कर लें तो ये क्या हो जाएँगे, इसका एलसीएम निकाल सकते हैं। बीस और तीन का एलसीएम निकालें तो बीस तीन कितना हो जाएगा, साठ हो जाएगा। अब तीन से भाग देंगे साठ में बीस बार जाएगा, अब बीस का जब एक में गुणा करेंगे तो बीस से करने बीस हो जाएगा, प्लस कर दें, बीस का भाग साठ में देंगे तो बीस तिया साठ हो जाएगा, तीन आएगा, और तीन का अगर हम गुणा कर लें तेईस में तो तेईस तिया हो जाएगा उनहत्तर, लिख दें। अब आप जोड़ सकते हैं, नौ में जीरो जोड़ेंगे नौ होगा, छः दुई आठ हो जाएगा बटे साठ। अब दोनों स्थितियों में आप देख सकते हैं कि पहले वाले को अगर हम दो संख्याओं को लिए और लेकर हल किए तो नवासी बटे साठ आया जो यहाँ लिखा है, और दूसरी संख्या को लास्ट वाले को पीछे लेकर हल किए तो नवासी बटे साठ, यानी दोनों स्थितियों में इसका मान समान है। तो लिखे थे देख सकते हैं कि तीन अंकों की संख्या में किन्हीं दो संख्याओं को लेकर हल करने से दोनों स्थितियों में संख्या का मान बराबर समान रहता है। यानी तीन संख्या में हम आगे वाले दो संख्याओं को ले लिए, यहाँ तीन संख्या में दोनों पीछे वाले दो संख्याओं को ले लिए और दोनों को जब हल किए तो दोनों स्थितियों में इस संख्या का मान क्या आया, एकदम नियत आया, बराबर है। यहाँ भी नवासी बटे साठ और यहाँ भी नवासी बटे साठ। तो यही परिमेय संख्याओं के योग के प्रगुण हैं जो संवरक, क्रम विनिमय और साहचर्य नियम है। यह सिर्फ योग पे ही लागू होता है। अगला सवाल देख लें। लिखा है निम्नांकित को योग की संक्रिया के प्रगुणों का प्रयोग करके देखें। यहाँ भी आप तीन संख्या है, आप किसी भी, अब यहाँ साहचर्य नियम का हम प्रयोग कर लेंगे क्योंकि साहचर्य नियम तीन संख्याओं पे ही लागू होता है। इसको हम एक साथ क्या, क्या कर लें, इन दो संख्याओं के एक साथ ले लें। यहाँ से लिखें तीन बटे सात प्लस, अब इसके बाद लिख लें ये जीरो है, माइनस पाँच हो जाएगा बटे चौदह प्लस हो जाएगा माइनस ग्यारह बटे चौदह हो जाएगा। अब इन्हीं दो संख्याओं को क्या कर लें हम लास्ट में ले लें, क्योंकि ये दोनों चौदह चौदह हर बराबर है, इन्हीं को हम लेके चलें, यानी इसको हम साहचर्य नियम बना लिए। तो आपका तीन बटे सात हो जाएगा प्लस यहाँ से हम हल कर लें तो माइनस पाँच बटे चौदह धन से गुणा ऋण में करेंगे ऋण हो जाएगा, इसके बाद ग्यारह बटे चौदह हो जाएगा, यहाँ कर लें। फिर तीन बटे सात और प्लस यहाँ देखें हर बराबर है चौदह चौदह, एक हर को ले लें क्योंकि दो अगर अब हर बराबर हैं तो दोनों में से एक को हम ले सकते हैं। अब माइनस अंश को उसी तरह लिख लें जिस तरह लिखा है, माइनस पाँच माइनस ग्यारह, इसको लेके हल कर लें तो तीन बटे सात आया प्लस माइनस पाँच माइनस ग्यारह दोनों ऋणात्मक हैं तो ये जुड़ जाएंगे तो माइनस सोलह हो जाएंगे, माइनस सोलह ग्यारह पाँच सोलह बटे चौदह हो जाएगा। इसको कोष्टक में रहने दें, अब कोष्टक को हटा दें, तीन बटे सात बाहर धन अंदर ऋण, इसको गुणा करेंगे, असमान चिन्ह असमान चिन्ह का गुणा माइनस होता है, इसके बाद हो जाएगा सोलह बटे चौदह। अब क्या करें, चौदह और सात का एलसीएम लेंगे तो चौदह होगा क्योंकि सात से भी चौदह कट जाएगा और चौदह से भी चौदह कट जाएगा, तो यहाँ सात और चौदह का एलसीएम चौदह हो जाएगा। अब सात से भाग देंगे चौदह में दो बार जाएगा और दो का जब तीन में गुणा करेंगे दो तीन छः, फिर चिन्ह है माइनस का माइनस लगा दिए, चौदह से चौदह में भाग देंगे एक आएगा, एक का गुणा अगर हम सोलह में करें तो सोलह हो जाएगा, तो छः में से सोलह नहीं जाएगा क्योंकि छः छोटा है सोलह बड़ा है। अब बड़ी वाली में से हम छोटा उल्टा घटा लें तो सोलह में से छः जाएगा दस हो जाएगा, चूँकि हम कम में से ज़्यादा घटाए हैं तो हो जाएगा माइनस बटे माइनस दस हो जाएगा बटे चौदह। अब दो से काट दें, दो पंजे दस, दो सते चौदह, यानी आपका माइनस पाँच बटे सात यही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। माइनस पाँच बटे सात आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से हम योग की संक्रिया का प्रगुण करके हम सवाल को लगा सकते हैं। कुछ होमवर्क दिए जा रहे हैं जो आप इसको नोट कर लें और नोट करके आप अभ्यास करें। जिस तरह से बताया गया है प्रगुणों का प्रयोग करके हल करना, उसी तरह से आप इस सवाल को लगाएँ। जो भी दिक्कत हो उसको आप comment करके पूछ सकते हैं। तब तक के लिए good bye, take care, good bye. अगले वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ मिलेंगे। नमस्ते।